Hello friends, study today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 9 के गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि एग्जाम में देखने को मिलता है, एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। class 9 के गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि Circle अर्थात वृत्त से संबंधित है। तो वृत्त के महत्वपूर्ण प्रश्नों, महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे, देखेंगे, सीखेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। देखिए, आकृति में x का मान ज्ञात करें, आकृति में x का मान ज्ञात करें। ध्यान से देखिएगा आकृति को, बी ए सी बराबर दिया गया है 35 डिग्री, बी ए सी बराबर दिया गया है 35 डिग्री। ध्यान से देखिएगा इस आकृति को, बी, बी ए सी बराबर 35 डिग्री दिया गया है। तो ध्यान से देखिएगा, एक्स, एक्स का मान हमें ज्ञात करना है। तो एक्स का मान क्या होगा, एक्स का मान क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, एक्स का मान होगा इसका दोगुना हो जाएगा, अर्थात दो गुना कोण बी ए सी, अर्थात एक्स का मान बराबर होगा दो गुना बी ए सी दिया गया है 35 डिग्री, अर्थात एक्स का मान हो जाएगा 70 डिग्री। क्योंकि देखिए हमें दिया गया था बी ए सी 35 डिग्री, हमें एक्स का मान ज्ञात करना है, क्योंकि केंद्र पर का कोण जो होता है, ध्यान से देखिएगा, केंद्र पर का कोण, केंद्र पर का कोण परिधि पर के कोण के दोगुना होता है, डबल होता है। इसको याद रखिएगा, इसको याद रखिएगा। अर्थात केंद्र पर का कोण, ये केंद्र पर, पर का कोण अर्थात ये जो एक्स, एक्स जो दिया गया है, बी एक्स सी ये जो दिया गया है, ये केंद्र पर का कोण है। तो केंद्र प-, पर का कोण जो होता है ये परिधि पर का कोण, अर्थात बी ए सी एक परिधि पर कोण है, तो परिधि पर के कोण का दुगुना होता है। इसको याद रखिएगा, इसको याद रखिएगा, ठीक है। डबल होता है, डबल होता है, दुगुना होता है, इसको ध्यान रखिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकृति में ए ओ बी 90 डिग्री दिया गया है। आकृति को ध्यान से देखिएगा, ये जो आकृति दिया गया है इसमें ए ओ बी अर्थात ए ओ बी ये 90 डिग्री दिया गया है और ए ओ सी, ए ओ सी 110 डिग्री दिया गया है। तो बी ए सी हमें ज्ञात करना है, हमें बी ओ सी ज्ञात करना है, बी ए सी हमें ज्ञात करना है। तो बी ए सी कैसे निकलेगा, ध्यान से देखिएगा। अगर हम बी ओ सी निकाल लें तो इसका आधा हो जाएगा, बी ओ सी का आधा हो जाएगा बी ए सी। ध्यान से देखिएगा, बी ओ सी का आधा हो जाएगा बी ए सी, क्योंकि केंद्र पर के कोण का आधा होता है परिधि पर के कोण। तो ए ओ बी क्वेश्चन में ए ओ बी बराबर दिया गया है 90 डिग्री और कोण, ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को, और कोण ए ओ सी, ए ओ सी बराबर, ए ओ सी बराबर 110 डिग्री दिया गया है। तो हमें बी ओ सी ज्ञात करना है, B A C, B A C हमें ज्ञात करना है। तो ध्यान से देखिएगा, ये पूरा 360 डिग्री होता है। ये जो एक Circle बनेगा यहाँ पर, ये पूरा 360 डिग्री होता है, इसीलिए बी ओ सी बराबर हो जाएगा कोण बी ओ सी बराबर हो जाएगा कोण बी ओ सी बराबर हो जाएगा 360 डिग्री से अगर हम इन दो कोण, इन दो कोणों को घटा दे तो हमें बी ओ सी ज्ञात हो जाएगा, क्योंकि बी ये जो पूरा 360 डिग्री एक Circle बनेगा ये 360 डिग्री के होगा, एक Circle 360 डिग्री का कोण बनाता है, इसीलिए बी ओ सी बराबर हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा 360 डिग्री से हमें घटाना है, ठीक है, बी ओ सी बराबर हो जाएगा 360 डिग्री माइनस करना है हमें ए ओ बी कोण ए ओ बी प्लस कोण ए ओ सी को हमें घटाना है इन दो को, क्योंकि ये पूरा 360 डिग्री होता है, इसलिए 360 डिग्री माइनस करना है, ठीक है। ए ओ बी 90 दिया गया है प्लस, ध्यान से देखिएगा, ए ओ सी, ए ओ सी 110 डिग्री दिया गया है, तो 360 माइनस करेंगे, यहाँ पर हो जाएगा 200 डिग्री। तो ध्यान से देखिएगा, बी ओ सी बराबर हो जाएगा 360 से 200 जाएगा तो 160 डिग्री। ध्यान से देखिएगा, ये 160 डिग्री हो जाएगा, ठीक है, बी ओ सी। तो बी ओ सी अगर 160 डिग्री है, बी ओ सी अगर 160 डिग्री है तो बी ए सी, हमें बी ए सी निकालना है, कोण बी ए सी, बी ए सी बराबर हो जाएगा, बी ए सी बराबर, बी ए सी बराबर कितना हो जाएगा ना, इसका आधा होगा, अर्थात हाफ होगा कोण बी ओ सी के, क्योंकि परिधि पर का जो कोण होगा इसका दुगुना होता है केंद्र पर का जो कोण होता है, अर्थात इसका, इसका आधा होगा ये वाला कोण, ठीक है। तो बी ए सी बराबर हो जाएगा हाफ बी ओ सी। हमें अभी अभी केंद्र पर जो कोण है 160 डिग्री है, अभी अभी हमने निकाली, तो बी ए सी बराबर हो जाएगा 80 डिग्री। कितना हो जाएगा? 80 डिग्री। ये है आंसर। इसको याद रखिएगा, इसको याद रखिएगा। जो केंद्र पर का जो कोण होता है, केंद्र पर जो कोण होता है परिधि पर के कोण का दुगुना होता है, तो ये वाला कोण इसका आधा हो जाएगा, इसको याद रखिएगा। तो important question था जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, एग्जाम में देखने को मिलता है, आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टाइप के मैथ्स के वीडियो में। चैनल के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों में शेयर करिएगा।